दोस्तों, आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं वुमेन्स बिग बैश लीग का मैच नंबर बावन, जो कि यहाँ से खेला जाएगा M S W V S P S W, मतलब कि मेलबर्न स्टार वुमेन्स और Perth Scorchers Women के बीच में। ऐसे में हम लोग बात किया जाएगा दोनों टीमों के क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है, खिलाड़ी अभी कुछ क्या कुछ परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं और दोनों टीम्स कहाँ पे पॉइंट्स टेबल पे इस समय बनी हुई है। वीडियो में फुल डिस्कस किया जाएगा। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देख लीजिए पॉइंट्स टेबल। तो Perth Scorchers Women की टीम ने बारह मुकाबले खेल के छह मुकाबले हारी है, पांच मुकाबले यहाँ पे सॉरी छह मुकाबले जीती है, पांच मुकाबले हारी है और एक मुकाबला इन लोगों का अबोंडेड हो गया था। वहीं पे बात करते हैं हम लोग दूसरी जो कि यहाँ पे से टीम होने वाली है, भाई कौन सी टीम होने वाली है, मेलबर्न स्टार वुमेन्स की टीम होने वाली है। तो मेलबर्न स्टार वुमेन्स की टीम का देख लीजिए बारह मुकाबले खेलकर मात्र चार ही मुकाबले जीत पाई है और छः मुकाबले हारी है। ये टीम ना बाहर हो चुकी है। Perth Scorchers के पास थोड़ा सा मौका है, तो यहाँ पे दोनों टीमों की मानसिकता बिल्कुल अलग रहने वाली है। एक टीम को जीतने हारने से कोई मतलब नहीं है और एक टीम के लिए जीत बहुत मैटर करने वाली है। तो फुल डिस्कस किया जाएगा। So without wasting time video को हम लोग स्टार्ट करते हैं। बाकी स्टार्टिंग में ही बता देना चाहूँगा, अगर आप लोग telegram चैनल पर नहीं तो प्लीज़ आ जाना, जिसका कि लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया। आप लोग यहाँ पे ज्वाइन हो जाना, फर्दर अपडेट फाइनल टीम सब कुछ यहीं पे प्रोवाइड कराई जाती है। सेकंड चैनल है तो इस वजह से सब्सक्राइबर कम देखने को मिल रहे होंगे। बाकी क्रिक टू फाइव एट जीरो इतना भी लिख कर सर्च करके भी आ सकते हो। बताता चलो आप लोग यहाँ पे आना तो सबसे पहले पिंड मैसेज चेक कर लेना, चार नवंबर और छः जून का मैसेज होगा तो आप लोग सही जगह पे आए हो, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मेरे नाम से फेक चैनल वगैरह क्रिएट किया हुआ है, जहाँ पे वो मुझसे भी ज़्यादा नकली सब्सक्राइबर बोर्ड द्वारा सब्सक्राइबर बढ़ा कर बैठे हैं। तो आप लोग किसी गलत चक्कर में मत पड़ना, सही चैनल पे आना। चलो दोस्तों फाइनली हम लोग वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को बताता चलूँ उन्नीस नवंबर को पाँच बज के दस मिनट पे ये सुबह में अपने भारत टाइम अनुसार आप लोगों को मुकाबला देखने को मिल जाएगा। यहाँ से देखो वेन्यू के बारे में आप लोगों को बताता चलूँ तो देख लेना, यहाँ पे टेड समर्टन रिजर्व मोई का ग्राउंड रहने वाला है। बहुत बड़ा यहाँ पे नाम है ग्राउंड का। पिच रिपोर्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं है, because यहाँ पे इस मुकाबले से पहले कोई भी मुकाबला खेला नहीं गया वुमेंस का। तो यहाँ पे वुमेंस डोमेस्टिक के भी कोई भी आप लोगों को रिकॉर्ड अवेलेबल है नहीं, क्योंकि यहाँ पे कोई मुकाबला खेला ही नहीं गया है। बाकी हम लोग बात करते हैं मेलबर्न स्टार वुमेंस की तरफ से क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। आप लोग telegram पे ज़रूर यहाँ पे ज्वाइन रहना, क्योंकि कुछ भी यहाँ से मतलब ग्राउंड के बारे में मुझको मालूम चलता है तो मैं आप लोगों को वहाँ पे बता दूंगा, ठीक है। ग्राउंड के बारे में अभी कोई भी इन्फॉर्मेशन है नहीं, क्योंकि मुकाबला वगैरह नहीं खेला गया, लेकिन रिसेंट के दोनों टीमों के मुकाबले रिसेंट फॉर्म वगैरह मैं आप लोगों को अपने telegram पे प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे आप लोगों को काफ़ी कुछ अंदाज़ा लग जाएगा, वहाँ पर आ जाना। मेलबर्न स्टार वुमेन्स की टीम के तरफ से देखिए लॉरेन विलफील्ड हिल के साथ बेल्स हेल्थ ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। हिल की बात करते हैं तो बाईस का पिछले मुकाबले में स्कोर की थी, कभी स्कोर करती हैं कभी नहीं करती, थोड़ा सा अनकंसिस्टेंसी की प्रॉब्लम इनके अंदर। बाकी हेल्थ का भी देखिएगा खाता नहीं खुल पाया था और उससे पहले भी बारह के स्कोर की थी, लेकिन स्टार्टिंग के मुकाबले में अच्छा खेली थी, उसके बाद बेंच पे चली गई थी, फिर आई थी तो अच्छा स्कोर की थी। एलिस कैप्सी ये लाजवाब परफॉर्मेंस करती हैं, अड़तीस रनों का स्कोर की थी पिछले मुकाबले में, बॉलिंग से भी दो विकेट इनको मिला था। बाकी एनाबल सदरलैंड dream11 में एलिसा गार्डनर के बाद सबसे ज़्यादा पॉइंट इन्होंने ही दिया है, ग्यारह रनों के स्कोर की थी, प्लस बॉलिंग से भी इनको दो विकेट मिला था।
अब देखिए पिछले मुकाबले में यहाँ पे ऊना रेमोंड होनी खेली थी, जहाँ पे टेस फ्लिंटॉफ्स बाहर गई थी। इनको बैटिंग करने का मौका नहीं मिला है। दो ही मुकाबले अभी तक इस मतलब लीग में खेली हैं, जहाँ पे इनको बैटिंग करने का एक भी मुकाबले में मौका ही नहीं मिला है। किम गर्थ की बात करते हैं तो सात रनों का स्कोर की थी, प्लस बॉलिंग भी करती है, विकेट नहीं ले पाई थी पिछले मुकाबले में। निकोल फाल्टून टीम की यहाँ पे कैप्टन है, बहुत नीचे खेलती है, मात्र अट्ठारह का स्कोर कर पाई थी। वहीं सासा मोलनी की बात करते हैं तो इनके तरफ से ये एक wicket taker wicket taker nature की बॉलर है, पिछले मुकाबले में एक विकेट इनको मिला था। बाकी सोफी रेड की बात करते हैं तो एज अ बैट्समैन काफ़ी नीचे खेलती हैं, यहाँ पे मात्र चार ही रन का स्कोर कर पाई थी। देखोगे तो सीरीज में बहुत बड़ा कुछ कर नहीं पाई है, क्योंकि इतना नीचे बैटिंग क्रम होना हम लोग ज़्यादा किसी खिलाड़ी से कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हैं। रिचिन्स मकीना की बात करते हैं तो एक विकेट इनको मिला था। वहीं सोफी डे की बात करते हैं तो इनका मतलब विकेट से खाता नहीं खुल पाया था। इनके तरफ से हम लोग ओपन डेथ बॉलर देख लेते हैं तो देखिए कीम गर्थ और टेस फ्लिंटॉफ नहीं खेली थी, लेकिन मुझको लगता है खेल सकते हैं इस मुकाबले में, तो खेलेंगे तो ओपनिंग में बॉलिंग कर सकती, नहीं तो सासा मोलनी करेंगे। बाकी डेथ में अनेबल सदरलैंड टेस फ्लिंटॉफ्स खेलती हैं तो ये भी आ सकती है, नहीं तो सासा मोलनी आप लोगों को करते हुए दिख जाएंगे। बाकी कोई भी बॉलर जो कि अच्छी इकॉनमी से बॉलिंग कराएगा वो भी आप लोगों को डेथ में बॉलिंग करता हुआ दिख सकता है। हम लोग इनके तरफ से बॉलिंग इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं, खिलाड़ी जो कि अच्छी खासी ओवर कर सकता है तो यहाँ से कीम गर्थ का नाम मान के चल सकते हो। अब टेस फ्लिंटॉफ पिछला मुकाबला नहीं खेली थी, उससे पहले भी खेली थी तो पांच मुकाबले से मतलब ओवर कट रहा है उनका। बाकी यहाँ से सासा मोलनी का नाम मान के चल सकते हो, एनेबल सदरलैंड का नाम मान के चल सकते हो, एलिस कैप्सी और सोफी डे में यहाँ पे ओवर डिवाइड होता है, एक आध ओवर इन्हीं लोगों में से करता है तो रचिन्स मकीना आप लोगों को डालती हुई दिख सकती हैं। बात करते हैं दूसरी दो जो कि Perth Scorchers Women की टीम होने वाली है, एकदम अच्छे से समझना, बहुत ज़्यादा मुकाबला सारी टीमों ने खेल लिया है तो यहाँ पे जो मैंने नोट्स लिखा है आप लोगों को बहुत गाजुड़ माजुड़ देखने को मिल रहा होगा, लेकिन अच्छे से समझना, अच्छे से समझा दूंगा। देखो इनके तरफ से ना बेथ मूनी के साथ कोयल पिपारो ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। और मूनी की बात करते हैं तो पचहत्तर का स्कोर पिछले मुकाबले में इन्होंने किया था, बाकी नाइन्टीज़ में ये दो बार स्कोर कर पाई हैं और एक बार तो देखिए निन्यानवे not out ये था, ये निन्यानवे not out था जो कि I think नहीं नहीं कि याद नहीं आ रहा है, अपोनेंट टीम का नाम याद नहीं आ रहा है मुझको, लेकिन बहुत ही अच्छी पारी इन्होंने खेली थी, अगर आपको याद आ रहा है तो बता सकते हो। और उसके बाद पिपारो की बात करते हैं तो चार रनों का स्कोर इन्होंने पिछले मुकाबले में किया था। आ, सोफी डिवाइन की बात करते हैं तो छः रनों का स्कोर की थी, प्लस बॉलिंग से भी दो विकेट उन्होंने निकाला था। बैटिंग बॉलिंग कहीं से भी आप लोगों को पॉइंट देने की पूरी यहाँ पे मादा रखती हैं। मैडी ग्रीन की बात करते हैं तो पिछले दो मुकाबले से मात्र दो दो का ही स्कोर कर पा रही हैं। उसके बाद मरजानी का आप देख सकते हो बैक टू बैक अठहत्तर रनों का स्कोर की थी, प्लस पिछले मुकाबले में बॉलिंग से विकेट नहीं मिला था, लेकिन बैटिंग से लाजवाब परफॉर्मेंस ये दे रही हैं। एमी एडगार की बात करते हैं तो चौदह रनों का स्कोर ये की थी, बॉलिंग नहीं की थी पिछले मुकाबले में। वही मटिंडा करमल को बैटिंग करने का मौका नहीं मिला था। एलेना किंग पिछले मुकाबले में अगेन यहाँ पे विकेटलेस चली गई थी। बहुत कम मुकाबले ऐसे होते हैं जहाँ पे एलेना किंग विकेटलेस जाती हैं, पर क्रिकेट है, जा भी सकती हैं।
पीपा क्लेरी की बात करते हैं तो दो विकेट इन्होंने निकाला था। वहीं लिली मिल्स की बात करते हैं, एक भी विकेट इनको नहीं मिला था। टिंचिल पिक्सिल को भी एक भी विकेट नहीं मिला था। इनके तरफ से हम लोग अगर ओपन डेथ बॉलर यहाँ से चेक करें तो लिली मिल्स के साथ आप लोग मरजानी का आपको ओपनिंग में मान सकते हो। डेथ में सोफी डिवाइन, लिली मिल्स, मरजानी का आपको मान के चल सकते हो। खिलाड़ी इनके तरफ से होली फार्लिंग बेंच पे गई है। रिसेंट का आप लोग स्कोर देख लेना। यहाँ से बात करते हैं बॉलर्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, कौन सा बॉलर कितने ओवर की बॉलिंग करता है वुमेन्स क्रिकेट में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है देखना। तो यहाँ से देखो मैं आपको बताता हूँ, Marizanne Kapp, Alana King, Sophie Devine और यहाँ से देखो लिली मिल्स का भी एक नाम मान के आप लोग चल सकते हो। बाकी पीपा क्लेरी और टिनली पिक्चल खेलेंगे तो ये ओवर डिवाइड करती हुई दिख सकती है। एमी एडगार कभी कदार बॉलिंग करती है, इनसे ज़्यादा भरोसा नहीं रहता है। मेलबर्न स्टार वुमेन्स के ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड अगर आप चाहो तो बिल्कुल रीड वगैरह करके चल सकते हो। इनकी टीम ऑलरेडी बाहर हो चुकी है तो ऐसा कोई खिलाड़ी भी नहीं बचा है कि जो कि बेंच से खेल सकता है, क्योंकि ओवरऑल सारे खिलाड़ी खेल ही चुके हैं ऑलमोस्ट। अगर कोई खिलाड़ी हो तो मैं आप लोगों को telegram पे अपडेट कर दूंगा। Perth Scorchers Women के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट मुकाबला है, आप लोग इनके तरफ से भी देख सकते हो। एमी एडगार हैं एक बहुत ही टैलेंटेड खिलाड़ी, रिसेंट फॉर्म भी बहुत लाजवाब है, लेकिन बैटिंग करने काफ़ी नीचे आ रही है और बॉलिंग से ओवर कट जा रहा है, नहीं तो बहुत अच्छी ये खिलाड़ी रहने वाली थी। तो वो देख लेना ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का रिकॉर्ड है। बाकी चलते हैं ड्रीम इलेवन पर और देखते हैं इस मुकाबले से रिलेटेड हमारी क्या कुछ टीम बनकर रेडी हो रही है। दोस्तों सबसे पहले कहना चाहूँगा प्लीज़ वीडियो देख कर आना, तभी जो चीज़ मैं यहाँ पे समझाऊंगा आप लोग उसको अच्छे से समझ पाओगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग वीडियो देख कर आना। बाकी जो लोग ऑलरेडी वीडियो देख कर आ रहे हैं होप उनको अच्छी लगी वीडियो तो लाइक करना। बाकी जो लोग चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना। देखो यहाँ पे विकेट कीपर ऑप्शन में सबसे सेफ में बेथ मूनी मिलेंगे। लॉरेन विलफील्ड हिल स्टार्टिंग के मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस कर रही थी, पर अब यहाँ पे सही नहीं कर रही है परफॉर्मेंस, इस वजह से जीएल में ट्राई करना हिल को। बाकी स्मॉल लीग के नजरिए से मूनी ही बेस्ट में मिलेंगे। और जैसे कि मैंने आप लोगों से कहा वेन्यू का देखो कोई भी रिकॉर्ड है नहीं, ड्रीम इलेवन में भी आप लोगों को यहाँ पे कोई भी रिकॉर्ड देखने को नहीं मिलेगा। रिकॉर्ड ऐड होगा मैं आप लोगों को बता दूंगा, बिल्कुल आप लोग चिंता मत करना, telegram पे रहना। बैटिंग सेक्शन से एलिस कैप्सी एक ऑलराउंडर खिलाड़ी है, यहाँ तक कि सीवीसी भी बनाया जा सकता है। बाकी मैडी ग्रीन, कॉइल पिपारो को टीम में ट्राई किया, आप चाहो तो पिपारो के प्लेस पे बेस हेल्थ को भी ले सकते हो, क्योंकि पिछला दो मुकाबला छोड़ दिया जाए तो परफॉर्मेंस अच्छा की है। बाकी थोड़ा सा डिफरेंस करना चाहो ना तो एमी एडगार को ले सकते हो, लेकिन Perth Scorchers Women का टॉप ऑर्डर काफ़ी मजबूत है, तो बैटिंग करने के मतलब मौके आने के चांस कम है, लेकिन बॉलिंग से बैकअप दे सकती हैं, लेकिन बहुत कम ओवर कर रही हैं, तो इस वजह से फिलहाल मैं रिस्क ना लेते हुए यहाँ से हेल्थ या पिपारो में से किसी एक को ले सकते हो आप लोग। मैं फिलहाल मैं पिपारो के साथ जा रहा हूँ। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से, तो यहाँ पे ज़्यादा बात करने की वैसे आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए। Annabel Sutherland, Marizanne Kapp, Sophie Devine, Kim Garth को फिलहाल मैंने टीम में ट्राई किया है, क्योंकि ये चार ओवर कंप्लीट करके देने वाली है, प्लस टॉप फोर फाइव में बैटिंग भी करेंगे। और देखो जैसे कि मैं आप लोगों को बता रहा था ड्रीम इलेवन में सबसे ज़्यादा पॉइंट के मामले में ये मैं सेकंड नंबर पर इनको मानता हूँ, सेकंड नंबर पर इनको मानता हूँ। दस सौ इक्कीस पॉइंट दिए, मतलब एक हज़ार इक्कीस पॉइंट दिए। और अभी देखो नौ सौ अड़सठ पॉइंट के साथ Sophie Gardner, sorry Alicia Gardner को नंबर वन पे इस वजह से मानता हूँ क्योंकि एक मुकाबला उन लोगों का होना बाकी है अभी, ठीक है। अभी मैं आपको दिखा दूंगा, लाइनअप अनाउंस हो गया है, तो अगर खेलना है तो telegram पर रहना। बॉलिंग सेक्शन से एलेना किंग, सासा मोलनी और लिली मिल्स को टीम में ट्राई किया है। सोफी डे के ओवर कट जाते हैं, इस वजह से फिलहाल नहीं लिया हूँ मैं, बाकी चाहो तो ले सकते हो। और बात करते हैं देखो कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो यहाँ से मैं आपको बताता चलूँ, एनाबल सदरलैंड, मरजानी कैप मेरी वाइस कैप्टन रहने वाली, कैप्टन सदरलैंड रहने वाली है। ऑप्शन बताऊं यहाँ से देखो सोफी डिवाइन को बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, किम गर्थ को भी ट्राई कर सकते हो और यहाँ से देखो एलिस कैप्सी भी एक बेस्ट में रहने वाली है, आप इनको भी बिल्कुल ट्राई करके चल सकते हो। तो फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम है जहाँ पे कैप्टन सदरलैंड है, वाइस कैप्टन कहाँ पे फाइनल टीम के लिए telegram पे आप लोग रहना। बाकी जैसे कि मैं आप लोगों से कह रहा था सिडनी सिक्सर और सिडनी थंडर का लाइनअप अनाउंस हो गया है, तो आप लोग telegram पे आ जाओ, यहाँ पे मैं आप लोगों को टीम प्रोवाइड करा दे रहा हूँ जो लोग खेलना चाहते हैं। देखो नौ सौ नवासी पॉइंट इन्होंने दिया है, ठीक है, इनका एक मुकाबला बाकी है, पार कर देंगी ये, ठीक है, एक हज़ार पॉइंट पार करने वाली है कंफर्म। आप लोग रहो telegram पे, आप लोगों को सब अपडेट कर दूंगा। बाकी आ जाना वीडियो के कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सेकंड चैनल सब्सक्राइबर देखकर स्किल्स का अंदाजा मत लगाना, क्रिक टू फाइव एट जीरो इतना लिखकर सर्च करके भी आ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक करना, जो लोग चैनल पर होंगे सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।